Hyundai motor India limited HMIL ने अपनी आगामी एसयूवी Hyundai Exter के स्केच का खुलासा किया है। दक्षिण कोरियाई वाहन निर्माता की यह आगामी एसयूवी Hyundai venue के नीचे स्थित होगी और टाटा पंच को टक्कर देगी। डिजाइन स्केच का विश्लेषण करते हुए हालांकि Hyundai Exter को एक स्प्लिट हेडलैम्प सेटअप और एक बॉक्सी डिजाइन मिलता है। आगामी एसयूवी का फ्रंट सेक्शन भारत में अन्य Hyundai SUV की तुलना में बहुत ही अनूठा दिखता है। विवरण में गोता लगाते हुए काले रंग का फ्रंट ग्रिल फ्रंट बम्पर की पूरी चौड़ाई को फैलाता है और इस ग्रिल क्षेत्र के अंदर चौकोर हेडलैम्प लगाए जाते हैं। इसके अलावा एच आकार के DRLs, faux silver skid plates और फ्लेयर व्हील आर्च एसयूवी में बहुत अधिक चरित्र जोड़ते हैं। कहा जा रहा है कि आने वाली Hyundai Exter Hyundai के, के एक छोटे कार प्लेटफॉर्म पर आधारित है। यह वही प्लेटफॉर्म है जिसका इस्तेमाल Hyundai Grand i दस एनआईओएस हैचबैक में किया गया था। ऐसे में हमें उम्मीद है कि एक्सटर एसयूवी का आकार लगभग ग्रैंड आई दस नियोस जैसा ही होगा। यदि सही है तो हम उम्मीद करते हैं कि आने वाली Hyundai Exter SUV में Hyundai Grand i दस एनआईओएस हैचबैक की तरह ही जांचा परखा एक डॉट दो litre naturally aspirated petrol engine होगा। ग्रैंड आई दस एनआईओएस हैचबैक में यह इंजन बयासी बीएचपी की पावर और एक सौ तेरह डॉट आठ एन एम का टार्क पैदा करता है। इसके अलावा ग्रैंड आई दस एनआईओएस हैचबैक में ट्रांसमिशन विकल्पों को भी आगे बढ़ाया जा सकता है और इन गियरबॉक्स विकल्पों में पाँच स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और पाँच स्पीड एम्प्ट गियरबॉक्स शामिल है। लॉन्च होने पर Hyundai Exter SUV Bharat में सिट्रियन सी तीन और टाटा पंच मॉडल के साथ प्रतिस्पर्धा करेगी। साथ ही Hyundai Exter SUV की सफलता दक्षिण कोरियाई वाहन निर्माता को कुल बिक्री के आंकड़ों के मामले में टाटा मोटर्स पर एक अच्छी बढ़त हासिल करने में मदद करेगी। इसके अतिरिक्त Hyundai Exter SUV को चेन्नई, तमिलनाडु में हमील के विनिर्माण संयंत्र में निर्मित कहा जाता है और मॉडल को आगामी त्योहारी सीजन से पहले लॉन्च किए जाने की उम्मीद है।